नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, राजनीति के अपराधीकरण को लेकर समय समय पर चिंता जाहिर की जाती है, किंतु इसे रोकने के लिए कोई प्रभावी पहल नहीं की जा रही है, जिसके तहत तीन साल से अधिक की सजा पाने वाले व्यक्ति को चुनाव से अयोग्य करार दिया जाता है। किंतु इससे कम सजा पाने वाले नेता चुनाव लड़ने में सफल रहते हैं। वे धन बल और बाहुबल की बदौलत चुनाव भी जीत जाते हैं और प्रजातंत्र के पवित्र मंदिरों में माननीय बनकर जा विराजते हैं। हर चुनाव में लगभग सभी राजनीतिक पार्टियाँ ऐसे बाहुबली और दागी नेताओं को टिकट देने में दरियादिली दिखाती हैं। इन पार्टियों का तर्क होता है कि वे चुनाव जीतने के योग्य लोगों को ही टिकट देती हैं। उनकी इस योग्यता के तथाकथित पैमाने में आपराधिक पृष्ठभूमि वाले नेता भी शामिल होते हैं। हरियाणा और जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव के लिए विभिन्न राजनीतिक पार्टियों ने प्रत्याशियों के नाम घोषित करना शुरू कर दिया है। इनमें कई ऐसे नेता हैं जिनके खिलाफ मुकदमे चल रहे हैं। ऐसे दागी नेताओं से किसी पार्टी को कोई परहेज नहीं है। यदि ऐसा ही चलता रहा तो राजनीति का अपराधीकरण भला कैसे रुक पाएगा? राजनीतिक दलों और अपराधियों के बीच जुगलबंदी बहुत पुरानी है। पहले राजनीतिक पार्टियाँ आपराधिक तत्वों को सिर्फ संरक्षण देती थीं और चुनाव के दौरान अपराधियों का उपयोग करती थीं, लेकिन अब राजनीतिक पार्टियाँ साधन संपन्न अपराधियों को पार्टी में शामिल कर लेती हैं और यहाँ तक कि उन्हें टिकट भी दे देती हैं। ऐसे आपराधिक छवि वाले बाहुबली नेता साम दाम और दंड भेद की नीति अपनाकर चुनाव भी जीत जाते हैं। कई ऐसे भी बाहुबली नेता हुए हैं जो जेल में रहते हुए भी विधायक या सांसद का चुनाव जीतने में सफल हुए हैं। ये कैसी विडंबना है कि जेल में बंद कोई भी कैदी, भले ही वह विचाराधीन बंदी हो, वह मतदान नहीं कर सकता, लेकिन जेल में बंद व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। जम्मू कश्मीर के एक ऐसे ही दागी छवि वाले नेता इंजीनियर राशिद को आतंकी फंडिंग मामले में गिरफ्तार कर तिहाड़ जेल में भेजा गया था। उसने जेल में रहते हुए ही निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में लोकसभा चुनाव लड़ा और उसमें उसे जीत भी मिली। उसने जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला को पराजित किया था। अब उससे चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत पर छोड़ दिया गया है। जिस व्यक्ति पर आतंकवादियों की आर्थिक मदद करने का संगीन आरोप हो अव्वल, तो उसे चुनाव लड़ने की अनुमति ही नहीं देनी चाहिए थी। यदि मौजूदा नियमों के मुताबिक उसे चुनाव लड़ने से रोकना संभव नहीं था, तो उसे चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत पर आखिर कैसे छोड़ दिया गया?
ऐसे में आपराधिक पृष्ठभूमि वाले नेताओं का हौसला और बुलंद होगा और समय आ गया है अब समय आ गया है कि राजनीति का अपराधीकरण रोकने के लिए कड़े कदम उठाए जाए। यदि सरकार और चुनाव आयोग इस दिशा में कारगर पहल नहीं करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट को इस मामले में दखल देना चाहिए और दिशा निर्देश जारी करने चाहिए कि आपराधिक तत्व चुनाव लड़ने से अयोग्य करार दिए जाए। राजनीतिक पार्टियां तो ऐसा करने से रहीं, क्योंकि उनके लिए तो दाग अच्छे हैं। इस मामले में चुनाव आयोग के हाथ भी बंधे हुए हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट को ही हस्तक्षेप करना होगा, तभी राजनीति का अपराधीकरण रुक पाएगा।